स्रिष्टी, प्रकृती या फिर कुदरत चाहे सूरज, चांद, हवा हो या तारे, पेड, पानी, सब कुछ ये सारे हमेशा से मनुष्य के लिए वर्दान रहे हैं इनका अस्तित्व वो उम्मीद है जो कहती है कि जब तक स्रिष्टी ये कुदरत है तब तक जीवन सुरक्षित है इसलिए खास तोर से पेड, पानी और शुद्ध हवा का अपना कुदरती रूप बनाए रखना आज बेहद जरूरी है और इस सोच की गहराई को समझ कर उस दिशा में सफलता से अपने कदम बढ़ा रही है संकेत नर्सरी हरी भरी स्विष्टी की ओर हमारे कदम असी के दशक में श्री रूपेंदर जी काले द्वारा स्थापित इस छोटे पौधे का आज 21 शताप्दी में एक बड़े विशाल व्रिक्ष में रूपांतर हुआ है कई सारी कठिनायों का सामना कर शुरुवाती दौर में बस कुछी गुलाबों और अनार के पेड़ और अन्य पौधों से संकेत नर्सरी का प्रारंभ किया गया आए जानते हैं संकेत नर्सरी की सफलता का ये दिल्चस्प सफर अगर अपने पास खीती है तो खीती को व्यावसाइकता की जोड़ दी तो क्या होगा ये बात दिल में सोचने को मजबूर करने लगी प्रतम एक एकर शेतर में गुलाब और मिशिगंदा के फूलों की खीती की शुरुवात की पहले पानी और बीजली से लेकर सभी समस्याय आने लगी उस वक्त नासिक के किसानों की ग्लैडिटर गुलाब के पूदे की डिमांड थी हम रोज सबेरे चार बजे उटकर नासिक जाकर उनकी ओर्डर लेकर कलम के लिए जो बढ़ लगते थे वो लेके आते थे संकेत नरसरी श्रीसाई बाबा की पावन नगरी शिरडी से कुछी दूरे गाउं वाकडी में स्थित है कड़ी मेहनत और अपने लक्ष को पाने की इच्छा इन दो विशेशताओं ने संकेत नरसरी को धीरे धीरे एक नया आकार देना शुरू किया ये नरसरी दस एकड में फैली हुई अपने आप में एक बहतरी नरसरी है जहां 250 से ज्यादा फूलों और फालों के पौधे उपलप्त है चाहे इंडोर हो या आउट्डोर दिल लुभाने वाले विभन प्रकार के दुरलब सजावती पौधे भी यहां मौजूद है संकेत नरसरी एक परंपरागत धंग से चलाई जाने वाली एक ही परिवार की नरसरी है जिसमें परिवार के कई सदस्य अपनी अपनी जिम्मेदारी कुशलता से संभाल रहे हैं श्री आनन्द काले जो संकेत नरसरी के डायरेक्टर है और श्री रूपेंदर जी के छोटे भाई हैं इन्होंने नरसरी को और ज्यादा उन्नत और आधुनिक बनाया लोगों में बढ़ती हुई गार्डनिंग की दिल्चस्पी और पेड़ पौधों की विवित्ता की मांग की वज़े से संकेत नरसरी ने तरह तरह के असामाने पौधे उपलब्ध किये हैं इनमें खास तोर पर शामिल हैं फल, फूल, इंडोर और आउट्डोर सजावती पौधे, कई तरह के क्रीपर्स यानि लता, जाड़ी, आयूर्वेदिक और और आशधी ये पौधे पौधों की विवित्ता और उनकी सही उत्पादक्ता को लेकर एक विशेश अध्ययन किया गया है कस्टमर्स की मांग के अनुसार यहां विशेश रूप से गोल्डन सीता फल, अमरूद, अनार और गुलाब के पौधे बुआई कर तयार किये जाते हैं इन पेड़ पौधों का निर्माण नर्सरी के ही मूल पेड़ पौधों से ग्राफ्टिंग करके होता है उच्च स्तर के पौधे और अधिक उत्पादन के लिए नर्सरी ने पौली हाउस और कई शेड नेट्स भी बनाए है आप शुर्वाट से नर्सरी का प्रमुकहण नर्सरी का प्रमुकहणा तक रहा है जिसमें हम डिवाइन ग्लेडियेटर ये किसानों के लिए उप्युक्त वराइटीज बनवाते हैं ताकि वो फूल हार के लिए उप्युकता आ सके पर जैसे जैसे समय बदलता गया फ्रूट इंडस्ट्री में ज्यादा डिमांड बढ़ने लगे तो हमने फ्रूट से अनार है, सिताफल है, गोल्डन सिताफल है, तैवान अम्रूध है, अंजीर है, केशर आम है, जामून है ये सभी वराइटीज कमर्शली लोग लगाने लगे तो इसके पहले हमने बगीचे लगवाए ताकि उसी बगीचों से हम इसको प्रोडक्शन कर सके और लोगों को अच्छे क्वालिटी के बहतर पोधे लगाने में आसानी हूँ प्रमानित कई पोधों को पेड़ों का रूप दे रही है, दुरलप और नाया पोधों को विदेशों से आयात भी किया जाता है, इन पेड़ पोधों को किफायती दामों में किसान, एजेंसी, व्यापारी एवं लैंड्सकेपर्स को बेचा जाता है, सिर्फ इतना ही नहीं बलके तीन दशक के बेहतरीन अनुभव की बुनियाद से अपने कस्टमर्स को उम्दा, व्यापक, एवं विस्तरित सुझाव और जानकारी देकर मन को प्रसंद कर देने वाले ग्रीन इको सल्यूशन्स की सेवा प्रदान करती है, खास तोर से किसानों को नरसरी की सेवाओं का बड़ा फाइदा हुआ है. से अपने कस्टमर्स की संपून संतुष्टी को सबसे ज्यादा महत्व देने के कारण ही संकेत नरसरी का नाम उभर कर एक मात्र विकल्प बन गया है. और इसी वज़े से संकेत नर्सरी के corporate client आज दिन बदिन बढ़ रहे है Sports Field Development, Farmhouse Development, Open Space Development, Landscaping, Vertical Garden आदिक शेत्रों में संकेत नर्सरी ने अपना एक एहम स्थान हासिल कर लिया है Landscaping is nothing but putting variety of elements like flora, water bodies, sculptures, murals in a different way and come out with best option and best outcome that will just soothe your eyesight So designing this, implementing it in a different way for every new project is what we enjoy doing here That gives us inner satisfaction and job satisfaction as well For my design, interior and landscape design works together Before entering any space, according to me, the person should feel the connectivity right from entering to the premises and living it And yes, so that's why I try and club interior and landscape part together And in urban areas where people live in the flat schemes, creating landscape is not possible there So most often, I try and create outside, inside parts I personally admire the interior designers and architects who incorporate the natural elements and environmental friendly practices in their design As-pati says in the city of Manila In urban areas, the city of Manila So we are going to work in summer and in my ship A lot of different ways, the city of Manila As-pati says in our lifetime, the city of Manila An individual should have been a success I'm a full- rophing tree An individual between Manila Today, the city of Manila Shara's church Our people who are going to work in the street And the town of Manila And the town of Manila Shara's church The town of Manila कर रहा हूँ यहां आने वाले कस्टमर को फूलों की पोदों के जानकरी देता हूँ मेरे जैसे जितने भी लोग है हम सब एक परिवार के तरह रहते हैं मैं संकेत रोज नर्सरी चे बहुत खोश हूँ संकेत नर्सरी अपने क्षेतर में बुलंदी को छूने वाला नाम चाहिस संस्था हो या बंगला स्कूल हो या अस्पताल मंदिर हो या होटेल संकेत नर्सरी की सेवाओं की जड़े अपने उंदा अनुभव की वज़े से देश भर में फैली हुई है पौधों की सप्लाई को लेकर आज इस नर्सरी का नाम बहतरीन सेवाओं की बदौलत देश के बड़े सप्लाईस की सूची में दर्च है पौधों और पेड़ों की सजावट के लिए पेड़ पौधों से मिलने वाली शुद्ध हवा के लिए और अपनी धर्ती मा के प्रती जिम्मेदार होकर फूल फल पौधों समेत आपकी सेवा में है संकेत नर्सरी स्टेपिं टूर्स ग्रीन प्लाईट